एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल GT Guruji पर, जहां आप सबको पता है G for grammar and T for translation के वीडियोस आप सभी को मिलते हैं। मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त, आपका इंग्लिश गुरु प्रभात कुमार सिंह, और आज मैं आप सबके लिए लेकर आया हूं Oxford Current English Translation के Exercise 71 के सॉल्यूशन को लेकर के, जिसमें ट्रांसलेट इनटू इंग्लिश, ठीक है। और ये Exercise 71 है, तो इससे पहले कि 1 से लेकर के और जो है वो सिक्सटी, अ, सेवेंटी एक्सरसाइज तक के वीडियोज़ मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है। अभी आपको ऊपर Exercise 70 का लिंक नज़र आ रहा होगा। इसके अलावा आपको अभी जो है ऊपर में आपको नज़र आएगा एक, एक Playlist जिसमें कि Oxford Current English Translation नाम से है, जिसमें आपको ऑल एक्सरसाइजेज ये जो अभी तक के बन चुके हैं और आने वाले एक्सरसाइजेज भी आपको वहीं मिल जाएंगे। और सबसे बेहतर होगा आप नीचे Playlist चेक कर लें। Playlist में आपको जो है वो मिल जाएगा Oxford Current English Translation के भी लिंक, ग्रामर के भी link, Oxford Junior English Grammar के भी लिंक और Oxford Junior English Translation के लिंक, और भी जिन बुक्स के मैं बनाता हूँ उन सबके लिंक्स, लिंक्स नीचे हैं, तो उन्हें जा कर के एक बार आप देख लें। चलिए इसमें करना, ये एक्सरसाइज में जो है वो आपको करना है, जो मैं पिछले में बता चुका हूँ। देखिए दो होता है, ना है या पढ़ता है। इसके लिए आपको जो है वो स्ट्रक्चर मैंने बताया था। इसमें क्या करना होता है, सब्जेक्ट जो हो गया जैसे वह मैं जो भी है, उसके अलावा आपको जो है इसमें लगाना होता है हैव या हैज़ में से एक, और फिर आपको करना होता है टू, और फिर करना होता है वी वन। वी वन का मतलब हो गया वर्ब वन। वर्ब वन एक बार फिर से आपको बता दें इसमें करना क्या होता है, तो पहले सब्जेक्ट लगाना होता है, है ना। सब्जेक्ट लगा करके जैसे मुझे तो आई, उसके बाद आपको क्या करना है, हैव या हैज़ में से एक लगाना है, ठीक है। फिर उसके बाद जो है आपको टू लगाना होता है और फिर वी वन लगाना होता है, और फिर कुछ बच जाए तो वो सब लगा दीजिए, ठीक है। वी वन का मतलब वर्ब वन यानी मूल रूप, गो कम रीड राइट। लेकिन ये था पिछले एक्सरसाइज, इसमें सब में नहीं होगा, ठीक है। तो इसमें हैव, आ, हैव हैज के तुरंत बाद यानी यहाँ पर आपको नॉट लगाना है यदि नहीं रहे तो, और यदि क्या वाला रहेगा तो इसी हैव हैज को शुरू में रख देंगे, ठीक है। तो शुरू करते हैं, देखेंगे पहला है राम को कठिन परिश्रम नहीं करना पड़ता है, तो राम हैज और not to, have has के तुरंत बाद not, not to work hard. बाकी बताया मैंने सब्जेक्ट, फिर हैव या हैज में से एक, तो हैज हो गया, फिर टू, फिर वर्ब वन वर्क, और बच गया हार्ड तो वो अपना अपना अलग से लगाएंगे। और हाँ जिसमें नॉट है तो यहाँ पर नॉट लगा देना, इसमें सब में नॉट वाला ही रहेगा। रीता को स्कूल नहीं जाना है, रीता का स्पेलिंग आर आई टी ए भी हो सकता है, R double E T A भी हो सकता है। Rita has not to go to school. Mohan को नहीं पढ़ना है, Mohan has not to read. इसके अलावा उन लोगों को पैदल नहीं चलना पड़ता है, they have not to go on foot. पैदल जाना या पैदल चलना है ना, गो ऑन फुट हो जाएगा। बढ़ेंगे आगे और अगला कहता है मुझे टिकट नहीं कटाना पड़ता है। टिकट कटाना तो कट नहीं होता है, ध्यान रखेंगे। I have not to buy tickets या फिर बुक टिकट्स। बुक में आपके दिया हुआ बाय टिकट्स, बाकी बुक टिकट कहते हैं ना, टिकट बुक कराने जा रहा हूँ, तो ये टिकट कटाना का ये भी इंग्लिश होता है। ज़्यादा आपको बुक ही चलता है, तभी तो बुकिंग होता है ना, बुकिंग काउंटर रहता है।
मुझे काम नहीं करना है, I have not to work. तुम्हें कुछ नहीं करना है, you have not to do anything. अच्छा, इसका दूसरा भी हो सकता है और करके मैंने दिया you have to do nothing, not anything, या फिर उसका बना दीजिए नथिंग, चलता है ये, ठीक है, चलता नहीं मतलब ये रूल है, दोनों में से कोई भी आप यूज़ कर सकते हैं। फिर है तुम्हें अपने पति की परीक्षा प्रतीक्षा नहीं करनी पड़ती है, you have not to wait for अपने, अपने का यहाँ पर योर है, मेरा अपना है तो माई हो गया, तो योर हस्बैंड। क्या तुम्हें सुबह जगना पड़ता है, है ना, यहाँ ध्यान रखेंगे कि जगना का जो है वो आपके बुक में दिया ही हुआ है, get up early in the morning, मैंने पिछले एक्सरसाइज में ब्रैकेट में लिख दिया था, मर्जी है दे दीजिए, नहीं तो सुबह जगने का मतलब जल्दी जगने का मतलब सुबह की जल्दी, शाम की जल्दी तो जगना नहीं है, है ना। क्या मेरे दोस्त, तो इसलिए हो गया have you to get up early. फिर है क्या वाले में वही हैव हैज को शुरू रख दिया, शुरू में रख दिया, और हाँ लास्ट में क्वेश्चन मार्क देना बहुत ज़रूरी है। क्या मेरे दोस्त को पत्र लिखना है, मेरा दोस्त एक सिंगुलर इसलिए हैज लगेगा, has my my friend to write a letter. अच्छा, पिछले एक्सरसाइज में मैंने बता दिया था कि कहाँ कहाँ हैव हैज़ लगता है, तो मैंने बताया था तीन के साथ, आई के साथ हैव आई सॉरी ये इसको फ्रेश करके मैं बता देता हूँ, है ना, इसको मैं फ्रेश करके बता देता हूँ कि तीन जो है वो आई, वी और यू, इनके साथ तो हैव लगेगा ही लगेगा। इसके अलावा जितना भी सब्जेक्ट होगा ना वो या तो अधिक होगा, उसे मतलब अधिक का मतलब हो गया कि अधिक का बोध होगा या फिर एक का बोध होगा, ठीक है। तो ये आई वी यू और अधिक का बोध हो तो हैव लग जाएगा और एक का बोध हो तो हैज़ लग जाएगा, ठीक है। एकदम सिंपल ठेठी सा भाषा है। मैंने उसमें पिछले एक्सरसाइज में ज़्यादा देर तक इसको बताया था, इसलिए यहाँ पर मैं ज़्यादा देर समय नहीं लूँगा आपका। तो अगला है, क्या हम लोगों को पैदल जाना है, have we to go on foot. क्या तुम्हें दूध नहीं खरीदना पड़ता है, have you not to buy milk. क्या उसे झूठ बोलना पड़ता है, हैज़ ही। अब देखिए उसे के लिए यहाँ पर कोई क्लियर नहीं है कि वो स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग, इसलिए हैज़ ही या she to tell a lie. क्या तुम्हें पैदल नहीं जाना पड़ता है, हैव यू. अब यहाँ पर दोनों हो गया, क्वेश्चन भी हो गया, निगेटिव भी है और इंटेरोगेटिव भी है, इसको कहते हैं negative interrogative sentence. Have you not to go on foot. क्या बच्चों को कड़ी मेहनत नहीं करनी पड़ती है, क्या हो जाएगा, have the children, have the children not to work hard या लेबर हार्ड, कड़ी मेहनत का वर्क हार्ड या लेबर हार्ड। तुम्हें पटना नहीं जाना पड़ता है, you have not to go to Patna. दूसरा टू जो है वो एक स्थान से दूसरे स्थान जाने के लिए, पहला टू तो हमारे स्ट्रक्चर में ही है। गरीबों को क्यों कठिन कर, कठिन परिश्रम करना पड़ता है, है ना, क्या हो जाएगा, why have the poor, the poor गरीब लोग, गरीबों अपने आप प्लूरल होता है इसलिए हैव लगेगा। Why have the poor to work hard या वही ऊपर बताया लेबर हार्ड। गीता को कब मुंबई जाना है, को क्यों मुंबई जाना है, why has Geeta to go to Mumbai. Geeta का बोल चुके हैं, G double E T A भी हो सकता है और जी I T A भी। बच्चों को कब पढ़ना है, when have the children to read, children एक से अधिक का बोध हो रहा है इसलिए हैव लग गया। बढ़ेंगे आगे और अगला है, क्या सीता को, हम्म, हाँ, बच्चों को कब पढ़ना है ये हो गया। हाँ, रीता को गाना क्यों गाना पड़ता है? वाई हैज़ रीता, रीता में आर डबल ई टी ए भी सकते हैं, लिख सकते हैं। Why has Rita to sing a song, तुम्हें यह काम क्यों नहीं करना पड़ता है? Why have you not to do this work. उसे क्यों प्लेट साफ करना पड़ता है? वाई हैज़ उसे ही या शी में से एक टू वॉश द प्लेट्स. उसे पति के सामने क्यों हंसना पड़ता है? Why has she to to laugh before her husband. देखिए, व्यक्ति के सामने व्यक्ति खड़ा होता है तो बिफोर होता है, व्यक्ति के सामने वस्तु या वस्तु के सामने वस्तु हो तो इन फ्रंट ऑफ का प्रयोग होता है। वैसे व्यक्ति वस्तु के एक एक मतलब वस्तु के सामने वस्तु में तो हर हाल में इन फ्रंट ऑफ लगेगा, व्यक्ति के सामने व्यक्ति में हर हाल में बिफोर लगेगा, लेकिन दोनों एक एक हो तो फिर दोनों में से कोई भी लगा सकते हैं। फिर आपको परीक्षा क्यों नहीं देनी है? Why have you not to appear at the exam या एग्जामिनेशन। गीता को क्यों नृत्य नहीं करना पड़ता है? Why has Geeta not to dance. तुम्हें कहाँ जाना है? अब ये डब्ल्यू एच क्वेश्चन सब शुरू हो चुके हैं। Where have you to go. फिर है मुझे क्या करना है? What have I to do. आप उसके बाद आगे है आपको क्यों घंटों इंतजार करना पड़ता है, है ना, तो क्या हो जाएगा? Why have you to wait for hours, घंटों का फॉर आवर्स। सीता को क्या करना पड़ता है? What has Sita to do. आप लोगों को कहाँ ठहरना है? Where have you to stay. ठीक है, एक हो गया। अब इसमें सबका तो बता दिया, एक डब्ल्यू एच क्वेश्चन का जो यहाँ पर मैं बता रहा था वो नहीं बताया कि स्ट्रक्चर क्या है। देखिए कुछ नहीं, जैसे तुम्हें जाना है तो क्या होगा? यू हैव टू गो, है ना, यू हैव टू गो होता पहले यू फिर हैव टू गो. अब इसी में क्या करना है, हैव को पहले ले आइए, हैव यू टू गो, और उसी के पहले जो डब्ल्यू एच वर्ड है उसको लगा दीजिए, वेन वेयर, सब में यही रहेगा। वाट स्ट्रक्चर की बात करेंगे तो डब्ल्यू एच वर्ड, उसके बाद हैव, उसके बाद सब्जेक्ट, उसके बाद टू, उसके बाद बी वन। यदि नॉट रहे तो यही हैव हैज़ के बाद जो है सो नॉट हो जाएगा। इस इस प्रकार से ये एक्सरसाइज यहाँ पर ख़त्म होता है। उम्मीद करता हूँ आपने मिला लिया होगा, कोई कन्फ्यूज़न नहीं होगी। फिर भी कोई कन्फ्यूजन हो तो कमेंट करें, मैं रिप्लाई थोड़ी देर से ही सही लेकिन ज़रूर देता हूँ। और हाँ, किसी क्वेश्चन में कमेंट हो तो क्वेश्चन टाइप कर दे, जिससे कि मुझे आसानी से जो है वो मैं उसी समय जवाब दे पाऊँ। ऐसे फिर बुक पलटिए और इसमें थोड़ी सी थोड़ा टाइम ज़्यादा लग सकता है। चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर ले और नोटिफिकेशन बेल में यानी जो घंटी का बटन है उसको प्रेस कर दे, जिससे कि हमारे आने वाले वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके और पहले के वीडियोज आपको ढूंढने में आसानी हो। कैसा लगा हमारा वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, ना पसंद आए तो डिसलाइक करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ नाइस डे।